जय हिंद साथियों, एक बार फिर से इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, यानी कि प्रोग्राम जो होता है किस दिन किस विषय का एग्जाम होगा, आपका प्रैक्टिकल कब होगा, ये सब कुछ इस वीडियो में आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ ताकि आपसे कोई भी जानकारी मिस ना हो। इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना होगा और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिएगा और अच्छा लगे तो ही सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो चलिए दोस्तों, पूरा विवरण समझाते हैं। ये देखिए, नोटिफिकेशन जारी हुआ है BSEB यानी कि बिहार बोर्ड के द्वारा। यहाँ पर जो क्रम संख्या एक में लिखा है और यहाँ पर मैं पढ़कर सुनाता हूँ और पूरी बारीकी से आपको अपने भाषा में समझाता हूँ। देखिए, यहाँ पर लिखा है, वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2023 का मूल प्रवेश पत्र नॉन सेंटअप परीक्षार्थियों को छोड़कर समिति के वेबसाइट पर अपलोड करने एवं शिक्षण संस्थान के प्रधान द्वारा इसे डाउनलोड कर परीक्षार्थी को प्राप्त कराने की तिथि। देखिए, यहाँ पर ये बता रहा है कॉलम नंबर वन में कि यहाँ पर जो परीक्षा होगी 2023 में, तो मूल प्रवेश पत्र उन्हीं को दिया जाएगा जो सेंटअप परीक्षा में सम्मिलित हुए हैं। जो परीक्षार्थी, मतलब कि एक परीक्षा होता है स्कूल में और तभी आपको चेक किया जाता है कि आप परीक्षा में बैठने के योग्य हैं या नहीं हैं। तो जो परीक्षार्थी इसमें सेंटअप में बैठे होंगे उन्हीं को केवल प्रवेश पत्र दिया जाएगा। और ये कब दिया जाएगा, यहाँ पर दिनांक तिथि आपको दिया गया है 8 जनवरी 2023 से लेकर 15 जनवरी 2023 तक आपका जो एडमिट कार्ड है, मूल प्रमाण पत्र जो आपका एडमिट कार्ड होता है वो डाउनलोड करके आपके स्कूल से मिल जाएगा। जो दूसरा है कॉलम नंबर दो में, वो वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2023 का इंटरनल असेसमेंट प्रायोगिक परीक्षा का आयोजन की तिथि, यानी कि जो आपका प्रायोगिक परीक्षा होता है जो प्रैक्टिकल के नाम से हम लोग जानते हैं, उसका आयोजन हर स्कूल में आपका 19 जनवरी से 21 जनवरी दो दिन के अंदर ले लिया जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। आप किसी भी स्कूल के, बिहार के किसी भी स्कूल में आपने एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया है टेंथ के लिए, तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी होगी। तीसरा नंबर ये आपके लिए नहीं है, ये उन शिक्षकों के लिए है जिनकी ड्यूटी परीक्षा में लगने वाली है, उनके लिए ये है। चलिए मैं इसको भी पढ़कर आपको सुना देता हूँ। वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2023 हेतु सह परीक्षक प्रधान परीक्षकों का मूल नियुक्ति पत्र समिति के वेबसाइट पर जारी करने एवं इस हेतु विज्ञप्ति प्रकाशन तथा जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में भेजा जाना, ये भी जनवरी में होगा। कौन कौन से परीक्षक, जो भी शिक्षक है, प्रधान शिक्षक कौन है, कौन सह परीक्षक है, उनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा ताकि वो परीक्षा सही ढंग से आयोजित करवा सके।
अब यहाँ पर वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2023, सैद्धांतिक परीक्षा 2023 का आयोजन चौदह दो से बाईस तीन, बाईस दो तक चलेगी, जिसमें फर्स्ट पाली में वही विषय रहेगा जो कि सेकेंड पाली में होगा। यहाँ पर चौदह तारीख को, चौदह फरवरी को आपको गणित, फर्स्ट दिन गणित रहेगा और ये परीक्षा नौ बज के तीस मिनट से बारह बज के पैंतालीस मिनट तक होगी। आपको कम से कम आधा घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंच जाना होगा, नहीं तो मैंने पिछले साल कई परीक्षार्थियों को देखा था कि वहां पर पहुंचने के बाद, टाइम से पहुंचने के बाद भी गेट बंद कर दिया गया था और परीक्षार्थी को अंदर नहीं लिया गया था। तो ये इस बात को आप ध्यान रखना होगा, कम से कम आपको नौ बजे परीक्षा केंद्र पर ज़रूर से ज़रूर पहुंच जाना है और सेकेंड पाली में आपको एक बजे तक पहुंच जाना है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और दोनों पाली में गणित का ही परीक्षा होगा। फर्स्ट पाली में नौ तीस में से स्टार्ट हो जाएगा, बारह पैंतालीस तक चलेगा। सेकेंड पाली में एक पैंतालीस से स्टार्ट होगा, पाँच बजे तक चलेगा। दूसरे दिन यानी कि बुधवार पंद्रह तारीख को आपको विज्ञान विषय का परीक्षा होगा, यानी कि साइंस का, और टाइमिंग वही रहेगा। इसमें केवल अस्सी नंबर के क्वेश्चन आपको होते हैं, इसलिए आपको यहाँ पर छुट्टी होगा बारह पंद्रह में बारह पैंतालीस के बजाय। सौ नंबर वाले जो जितने भी परीक्षा होंगे उसमें आपको छुट्टी होगी फर्स्ट पाली वाले को बारह पैंतालीस में और सेकंड पाली वाले को पाँच बजे। लेकिन जो अस्सी नंबर के जिसमें कि आपको प्रैक्टिकल विषय होगा उसमें आपको फर्स्ट पाली में आपको बारह पंद्रह में छुट्टी होगी और सेकंड पाली में आपको चार तीस में ही छुट्टी हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं तीसरे दिन यानी कि सोलह फरवरी 2023 को गुरुवार को। तो यहाँ पर आपको सामाजिक विज्ञान की परीक्षा होगी सेकेंड पाली में भी और फर्स्ट पाली में भी। टाइमिंग वही रहेगा जो आपको नौ तीस से बारह पंद्रह और एक पैंतालीस से चार तीस। अब बात कर लेते हैं शुक्रवार, तो इसमें आपको अंग्रेजी की परीक्षा होगी सत्रह तारीख को और दोनों पालियों में टाइमिंग वही रहेगा नौ तीस से बारह पैंतालीस और एक पैंतालीस से पाँच बजे तक। जिसका जिस पाली में होगा उसी पाली में सेंटर पर अब उपस्थित होने की कृपा करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों अब दो दिन की छुट्टी होगी। सत्रह तारीख को एग्जाम आपका अंग्रेजी का हो जाएगा, यानी कि एक दो तीन चार, चार विषय का एग्जाम आपका ख़त्म होने के बाद दो दिन की छुट्टी हो रही है। यानी कि अब आपको एक ही बार मतलब शनिवार को छुट्टी और फिर रविवार को छुट्टी। अब एक बार आपको फिर से सोमवार को उपस्थित होगा होना होगा आपके उसी सेंटर पर, और उस दिन आपको हिंदी, बांग्ला, उर्दू, मैथिली जो भी जो लोग लिए होंगे मातृभाषा अपना, उसका परीक्षा होगा, उसका एग्जाम होगा नौ तीस बजे से। वही टाइमिंग आपका रहेगा और सेकंड पाली में एक एक पैंतालीस से आपका टाइमिंग रहेगा। फिर 21 तारीख को आपका द्वितीय भारतीय भाषा, बहुत सारे लोग संस्कृत लेते हैं, अरबी लेते हैं, फारसी लेते हैं, उर्दू लेते हैं, तो उस विषय का परीक्षा होगा। टाइमिंग आपका वही रहेगा, नौ तीस से बारह पैंतालीस, एक पैंतालीस से पाँच बजे तक। यहाँ पर अब बाईस तारीख को बहुत सारे विद्यार्थी क्या होते हैं कि ऐच्छिक विषय लेते हैं, यानी कि अतिरिक्त विषय लेते हैं इन पांच विषय के अलावा, तो उनका परीक्षा होगा। उसमें बहुत सारे विद्यार्थी उच्च गणित लेते हैं, वाणिज्य, अर्थशास्त्र, फारसी, संस्कृत, अरबी, मैथिली, भोजपुरी, तो उन सब का परीक्षा उस दिन बाईस जन बाईस फरवरी बुधवार के दिन आपका लिया जाएगा। उसके बाद आपका परीक्षा यहाँ पर समाप्त हो जाएगा। मैंने प्रैक्टिकल के बारे में भी सबसे पहले ही बता दिया। तो इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी यदि आपको चाहिए तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और आपकी पूरी सहायता की जाएगी। वीडियो को अभी तक लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किए हैं तो ज़रूर से ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।